Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज हम बात करेंगे Montina-L tablet के बारे में। इस video में जानेंगे Montina-L tablet की संपूर्ण जानकारी, जिसमें जानेंगे इसकी मार्केट प्राइस क्या है, इसकी composition क्या है, इसे किन किन बीमारियों में यूज कर सकते हैं, साथ में जानेंगे इसके dose, side effects और कुछ सावधानियों के बारे में। तो फ्रेंड्स, आप इस video में अंत तक बने रहिए ताकि आपको Montina-L tablet की संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। फ्रेंड्स, इस मेडिसिन में दो कॉम्बिनेशन है। पहला है montelukast Sodium और दूसरा है लिवोसेट्रिजिन। इसमें montelukast Sodium जो है leukotriene antagonist anti antihistaminic group की मेडिसिन है और इसके अंदर जो लिवोसेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड है जो एंटीहिस्टामिनिक ग्रुप की मेडिसिन है। इसमें उपस्थित montelukast Sodium जो है एक स्ट्रॉन्ग ल्यूकोट्राइन रोधी मेडिसिन है। यह अपना कार्य L T C four, L T D four और एल टी ई फोर आदि रिसेप्टर के माध्यम से करती है और पेशेंट में अस्थमा उत्पन्न होने में इन रिसेप्टरों रिसेप्टरों का अति महत्वपूर्ण योगदान होता है। अस्थमा के पेशेंट में गले में सूजन उत्पन्न होने होना, मसल का सिकुड़ना तथा अस्थमा के लक्षण इसी क्रियाविधि द्वारा उत्पन्न होती है। यह रिसेप्टर्स बहुत महत्वपूर्ण है तथा यह मेडिसिन montelukast Sodium उन रिसेप्टर्स की एक्शंस को बहुत कम कर देती है या बंद कर देती है। तथा इसके अंदर जो लिवोसिट्रिजिन है यह एक स्ट्रॉन्ग एंटीहिस्टामिनिक medicine है। यह अरिस्टो फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है और इसकी मार्केट प्राइस की बात करें तो चौसठ रुपया पचास पैसा है। आपको चौसठ रुपया में किसी भी Medical स्टोर पे कहीं भी मिल जाएगा आसानी से और आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। इसके एक स्ट्रिप में टेन टेबलेट आता है, आप देख सकते हैं दस टेबलेट का एक पत्ता आता है। और इसके स्ट्रेंथ की बात करें तो इसके अंदर जो montelukast है, montelukast Sodium है, ये दस मिलीग्राम है और इसके अंदर जो लिवोसिट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड है ये पाँच मिलीग्राम है। और इसके यूज की बात करें तो अस्थमा की रोकथाम में, अस्थमा के ट्रीटमेंट में इस टेबलेट का यूज किया जाता है। एस्प्रिन के कारण जो उत्पन्न अस्थमा है उस कंडीशन में भी इस टेबलेट का यूज किया जाता है। ब्रोंकियल अस्थमा में, ब्रोंकाइटिस में, सर्दी जुकाम हो गया हो, बार बार सर्दी जुकाम होता है उस कंडीशन में, जिसके कारण नाक बहने लगता है, नाक बंद हो जाता है, छींकी आता है, आंखों में खुजली होती है, आंखों से पानी आता है, आंखें लाल हो गया हो या आंखों में जलन हो रहा हो, स्किन पे रेसेज हो गया हो, पीती पीती हो गया हो, या मेडिसिन के कारण एलर्जी हो गया हो, या मौसम के कारण के सीजनल एलर्जी हो गया हो, मौसमी एलर्जी हो गया हो, मौसम के कारण सर्दी जुकाम हो गया हो, खांसी हो गया हो, उस कंडीशन में इस टेबलेट का यूज किया जाता है। और डोज की बात करें तो एडल्ट में एक टेबलेट रात में खाना खाने के बाद देते हैं, एक टेबलेट से ज्यादा ना दे और इसे रात में ही यूज कराएं। और बच्चों की बात करें तो पाँच साल से लेकर चौदह साल के बच्चों में बहुत जरूरत पड़ने पे आधा टेबलेट एक बार प्रतिदिन रात में खाना खाने के बाद दे सकते हैं शाम में। और साइड इफेक्ट्स की बात करें तो सिर दर्द होना, सिर चकराना, सुस्ती आना, पेट दर्द, दस्त लगना, मुंह सूखना, प्यास ज्यादा लगना, ये इसके साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। इसके अलावा कुछ और साइड इफेक्ट्स देखने को मिले तो आप इस टेबलेट का यूज करना बंद करें और अपने नजदीकी डॉक्टर से दिखाएं। और सावधानी की बात करें तो प्रेगनेंसी में, ब्रेस्ट फीडिंग में और पाँच साल से कम उम्र के बच्चों में इस टेबलेट का यूज कभी भी न करें। पाँच साल से अधिक उम्र के बच्चों में बहुत सावधानी या बहुत जरूरत होने पे ही इस टेबलेट का यूज कराएं। इस मेडिसिन को शाम में ही यूज करें तो ज़्यादा बेहतर रहता है। और इस टेबलेट के यूज करने के बाद हैवी हैवी मशीनों और वाहन का यूज न करें, हैवी मशीनों पर कार्य न करें और ड्राइविंग न करें। इस टेबलेट के यूज करने के बाद अल्कोहल का सेवन न करें। इसे ओल्ड एज में देते समय बहुत सावधानी से दें। और जिन व्यक्तियों को किडनी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो उस कंडीशन में इस टेबलेट का यूज न करें। इसमें उपस्थित कंपोनेंट से अगर किसी व्यक्ति को एलर्जी होता है तो उस कंडीशन में भी इस टेबलेट का यूज न करें। अगर किसी व्यक्ति को एस्पिरिन से एलर्जी हो उस कंडीशन में भी इस टेबलेट का यूज न करें। और इस टेबलेट का यूज करने से पहले आप अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें। तो फ्रेंड्स, ये था Montina-L tablet की संपूर्ण जानकारी। आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए। अच्छी लगी हो, नॉलेज मिला हो तो प्लीज एक लाइक कीजिए और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं हमेशा इसी तरह का video लाता रहूं, रहता हूं और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।